जैसा कि पिछले एपिसोड में हमें दिखाया गया होता है कि ये लोग पहुँच चुके होते हैं फ़र्स्ट लेवल पर, जहाँ पर पूरा आग रहता है, लेकिन इन्हें इल्यूजन लग रहा था। मगर याओ कहता है कि नहीं, ये इल्यूजन नहीं है, ये सच है, क्योंकि ऊपर फोनिक्स भी उड़ते हुए दिखाई दे रहे होते हैं और कह रहा होता है, लगता हम लोग किसी और ही जगह पर आ चुके हैं। असल में ये जो जगह है, ये फोनिक्स क्लैन का मेन घर हुआ करता था, ये जो फायर वाला जगह है, लेकिन बहुत पहले एक लड़ाई हुई थी, उसकी वजह से उन्हें ये जगह छोड़कर जानी पड़ी थी। यहाँ पर आपको तो पता ही है कि टोटल नाइन स्टेजेस है और नाइन स्टेजेस में हर जो स्टेज है, उसका अलग अलग फ्लेम है और उन अलग अलग फ्लेम का अपना अलग अलग प्रॉपर्टीज़ होता है। और याओ ने जहाँ तक पता लगाया है कि अगर आपको इन फायर को पूरी तरीके से रेजिस्ट करना है तो इसके लिए आप में एक अलग तरीके की एबिलिटी होनी चाहिए। मतलब एक रिफाइनिंग कोन होना चाहिए, जिसकी वजह से आप इन फ्लेम्स को रेजिस्ट कर पाएँगे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी स्ट्रेंथ कितनी है या आपका लेवल कितना है। अगर आपके पास वो चीज़ नहीं होगी तो अंत में आप जल कर ही मर जाएँगे, भाग नहीं पाएँगे। याओ कहता है कि चलो, हमें जल्द से जल्द यहाँ से जाना पड़ेगा और फायर हार्ट सीट को ढूंढना पड़ेगा ताकि हम उसे रिफाइन कर सके और अपनी स्ट्रेंथ को और भी ज़्यादा बढ़ा सके। बंदर कहता है, बॉस, तुम्हें तो इस जगह के बारे में सब चीज़ पता है। क्या ऐसा हो सकता है कि तुमने उस ब्लड को इनहेरिटेट कर लिया था फोनिक्स क्लैन का, इसलिए तुम्हें इस जगह के बारे में इतना कुछ पता है? वहाँ पर एक बहुत बड़ा टॉर्नेडो भी होता है। बंदर कहता है, बहुत ज़रा वहाँ देखिए। याओ कहता है कि मुझे लगता है कि वो फैमिली भी यहीं पर है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे बीच में झगड़ा ना हो। चलो सबसे पहले हम उस तरफ़ चलते हैं जहाँ पर पहला हर्ट सीड है। अगर हम उसे पाल लेते हैं तो हम फायर क्लाउड के फ़र्स्ट के और भी ज़्यादा नज़दीक पहुँच जाएँगे। मगर जैसे ही वो लोग आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, एक बहुत बड़ा सा हमला आता है और एक आवाज़ आती है इस बंदे के ऊपर से। ये कह रहा होता है कि मैं इस जगह का भगवान हूँ और ये जगह मेरी है, तुम लोग अंदर नहीं जा सकते हो। बंदर गुस्से में चिल्ला के कह देता है, ये जगह तुम्हारी दद्दा की है क्या? हाँ ये पूरा जगह समझ के रखा है। तुम अपने आप को समझते क्या हो? हाँ तुम्हें पता नहीं है कि यहाँ पर तुम्हारा दद्दा का भी दद्दा आया हुआ है। इसे बहुत गुस्सा आता है। ये कह रहा होता है, एक जंगली बंदर, तुम्हारी इतनी ज़्यादा हिम्मत, एक डाइटी को तुम इस तरीके से कह रहे हो। ये बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है और बहुत ज़्यादा एरोगेंट भी और काफ़ी गुस्सैल वाला भी होता है। ये डायरेक्ट सीधा याओ पे हमला कर देता है और उसके पंख पर एक जोरदार हमला कर देता है, जिससे उसके पंख में छेद हो जाता है और बैलेंस ना बनाने के चलते याओ सीधा नीचे गिरने लगता है। बंदर ऊपर छलांग मार देता है, लेकिन इससे पहले कि याओ कुछ कर पाता, वो तेज सी से याओ के पास आ जाता है और कह रहा होता है, तुम तो बस एक छोटे मोटे इंसान हो, तुम मेरा क्या बिगाड़ोगे? वो याओ को एक जोरदार पंच मारता है पीछे से जाकर और कह रहा होता है, तुम मेरे आगे कुछ भी नहीं हो। फिर वो बंदर को पकड़ लेता है और कह रहा होता है, तुम जिसे इतना ज़्यादा कमज़ोर समझ रहे हो, मैं टैन पेंग क्लैंग का बहुत बड़ा प्रिंस हूँ। तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम मेरी डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो, मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ने वाला हूँ, मैं तुम लोगों को सीधा नर्क में ही पहुँचा डालूँगा। मगर बंदर कह रहा होता है, तुम्हें इसका बहुत पछतावा होगा कि तुमने मेरे बॉस को आखिर मारा क्यों? लेकिन ये हंस रहा होता है और कह रहा होता है, तुम फायर क्लाउड फ्लेम में अब गिरने वाले हो, फिर भी तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम मुझसे इस तरीके के सवाल कर रहे हो, तुम तो ऐसे भी नहीं बचने वाले हो बंदर कहीं के। लेकिन बंदर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, वो आ चुका होता है अपने पावरफुल मोड में और उस चेन को तोड़ डालता है, जिसे देखकर वो बंदा कह रहा होता है तो तुम मंकी किंग हो। चलो अच्छी बात है। यहाँ पर बंदर बहुत गुस्से में होता है क्योंकि उसके बॉस के ऊपर इसने डायरेक्ट हमला किया, ऊपर से बेइज्जती भी कर रहा है। यहाँ याओ फंस चुका होता है भवंडर में, जिसमें फंसने के बाद ऐसे तो कोई ज़िंदा बचता नहीं है, मगर हमारा याओ मेन कैरेक्टर है, मर कैसे सकता है? वो बाहर निकलने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो जो फ्लेम्स होती है उसके आर पार चली जाती है और अंदर बाहर शरीर के चारों तरफ़ से जहाँ भी होता है निकल रहा होता है, फिर उसका पूरा शरीर जलने लगता है।
अचानक से हम देखते हैं कि ये इवॉल्व हो चुका होता है और कह रहा होता है, मेरे प्यारे से प्रिंस, तैयार हो जाओ, मैं तुम्हारी जान लेने के लिए आ रहा हूँ। और इधर दूसरी तरफ़ हमें दिखाया जाता है कि बंदर उस प्रिंस पर लगातार हमला करते जा रहा होता है, लेकिन यहाँ पर ये अपना एक बहुत ही ताकतवर कवच एक्टिवेट कर डालता है, जिससे कुछ भी असर नहीं हो रहा होता है। बंदर लगातार पूरी कोशिश कर रहा होता है, पंचेस पे पंचेस बरसाते जा रहा होता है, लेकिन उसकी कवच पे एक क्रैक भी नहीं पड़ता है। और ये हंस रहा होता है, कह रहा होता है, तुम्हारे जैसे ये बंदर मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। तो इसकी जो सवारी होती है, ये जो चिड़िया, ये चिड़िया कह रहा होता है कि बॉस आप चिंता क्यों करते हैं, इस जैसे छोटे मोटे नमूने के लिए तो मैं ही काफ़ी हूँ। बंदर सोच रहा होता है कि ये चिपकू सा चिड़िया कहीं का ये बहुत ज़्यादा तेज उड़ता है और जिस स्टेट में अभी हम लोग हैं, इससे लड़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। बंदर अपना दिमाग लड़ा रहा होता है और वो अपने साइज़ को छोटा कर लेता है क्योंकि चिड़िया बहुत बड़ी थी। फिर वो चिड़िया के ऊपर चल जाता है और यहाँ पर उसका खुराफाती दिमाग पूरा काम करता है। वहाँ पूरा चिड़िया का ऊपर जितना ही फर होता है सबको एकदम नोचने लगता है, नोच नोच के यहाँ चिकन डिनर बना देता है चिड़िया का, एकदम तंदूरी जैसा, और हंस रहा होता है ज़ोर ज़ोर से। और इधर ये जो बंदा होता है ये कह रहा होता है कि देखा तुमने क्या करवा लिया, बेइज्जती करवा दी। और उधर वो अपनी पावर को फुल बढ़ा रहा होता है क्योंकि वो बंदर को खत्म करना चाहता है। बंदर इससे पहले देख पाता कि वो पीछे ही से हमला करने आ रहा होता है और कहता है तुम नहीं बचोगे, लेकिन तब तक साइड से याव आ जाता है और अपना एक जोरदार हमला उसके ऊपर करता है और वो बंदा सीधा जाकर जमीन में गिर जाता है, बहुत ही भयंकर वाला। याव कह रहा होता है <laughs> अब तो चिकन तंदूरी बनेगा मस्त वाला। देखो मैं तुम्हारे टेन पेंग क्लैंग और बाकी किसी से भी दुश्मनी मोल नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन तुम लोग इतने ज्यादा रूथलेस हो कि इसमें मेरी कोई गलती ही नहीं है। तुम लोग हर चीज के लिए मुझे दोष देते रहते हो और जब मैं वापस हमला करूँ तो कहते हो कि मैं गलत था। वो प्रिंस कह रहा था कि बहुत बढ़िया, आज तुम्हारी वजह से पूरा ह्यूमन रेस खत्म होने वाला है, तुमने गॉड को गुस्सा दिला दिया है, अब मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ूँगा। वो अपने एक स्पेशल ट्रिक का इस्तेमाल करता है, निंजा टेक्निक में होता है ना कि बहुत सारा क्लोन बन जाता है, वैसा ही बंदर कह रहा होता है ये उनके क्लैन की स्पेशल टेक्निक है, आखिर हम लोग इससे कैसे बाहर निकलेंगे, इससे बाहर निकलना बहुत ज्यादा खतरनाक है। याओ कह रहा होता है कि शांत रहो, ये कोई बहुत खास टेक्निक बिल्कुल भी नहीं, इसमें बस छोटा सा ट्रिक वो कर रहा है, इससे डरने की कोई भी जरूरत नहीं है। वो प्रिंस चारों तरफ से इस पर हमला करने के लिए आ रहा होता है, लेकिन अभी याओ भी पूरी तरीके से तैयार रहता है, लगता है खत्म करने के मूड में है। और फिर वो अपने चारों तरफ से पंख गिरा रहा होता है, एकदम फायर वाले पंख होते हैं, और जितने भी उसके क्लोन जो भी कहें वो होते हैं उन सभी पे लगता है। और असली वाले को जब लगता है तो याओ तुरंत ही पहचान लेता है कि वही असली वाला है। याओ तुरंत ही जाता है और उसको देता है एकदम जोरदार। तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारा क्लैन बहुत बड़ा है या फिर तुम बहुत ज्यादा ताकतवर हो? ये मत भूलो कि हर आसमान के ऊपर भी एक आसमान होता है और तुम खुद को ज्यादा तेज और ताकतवर बिल्कुल मत समझना। और ये प्रिंस कह रहा होता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो फोनिक्स लैंड का है, लेकिन फोनिक्स लैंड तो बहुत सालों पहले ही विलुप्त हो चुका था। देखो तुम मुझे नहीं मार सकते हो कि मैं प्रिंस हूँ, तुमने अगर मुझे मारा तो या सीधे हमला करने के लिए आगे बढ़ता और कह रहा होता है प्रिंस हो तो क्या मेरा कुछ बिगाड़ लोगे क्या। वो जाता हमला करता है, लेकिन वो बड़ी सी चिड़िया उसके बीच में आ जाती है और या उस चिड़िया के आर पार कर देता है। लेकिन वो जो बंदा होता है प्रिंस वो भाग चुका होता है, बहुत तेजी से भागता है। अब यहाँ पर इन दोनों को भूख लगी होती है क्योंकि यहाँ पर आने के बाद इन दोनों ने कुछ खाया नहीं होता है। बोला था ना आज तो चिकन लेग पीस बनेगा, यहाँ भी लेग पीस बन रहा है, वो दूसरा वाला कॉमिक में भी लेग पीस पूरा चलते रहता है। क्या हो रहा है आजकल। इधर हमें दिखाया जाता है कि याओ के पास एक नया फ्लेम भी आ चुका होता है और अब याओ पहले से ताकतवर था। अब यहाँ पर बंदर ट्राई कर रहा होता है, अपने आप को ब्रेक थ्रू करने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन उसे अचानक से कुछ होने लगता है, उसे गर्मी लगने लगती है और फिर वो सीधा बेहोश हो चुका होता है। याओ चिल्ला रहा होता है बाहर से कि बंदर, क्या हुआ? उठ जाओ, तुम्हें क्या हुआ है? अरे मेरी बात सुन भी रहे हो या फिर नहीं सुन रहे हो? लेकिन बंदर कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं देता है तो याओ तुरंत ही अपने वेपन को निकालता है और उस जगह पर हमला करने ही वाला होता है, लेकिन तब तक उसकी पूंछ में आग लग चुकी होती है और वो तुरंत ही खड़ा होकर भागने लगता है इधर उधर की आग लग गई। इधर ये कह रहा होता है, बेवकूफ़ बंदर कहीं के, मुझे तो लगा कि तुम मर गए हो, लेकिन तुम तो ज़िंदा हो। यहाँ पर बंदर को फिर से कुछ होने लगता है, वो बहुत रेज बाहर निकलने लगता है और वो ब्रेक थ्रू कर चुका होता है। ये होता है बंदर का नया फॉर्म, खतरनाक लग रहा है। और याओ भी खुश होता है कि इसने ब्रेक थ्रू कर लिया, मुझे तो लगा था कि इसका टाइटा फिस होने वाला है। बंदर अब वापस से नॉर्मल फॉर्म में आ जाता है और कह रहा था, बॉस मुझे तो लगा कि आज तो मैं, मेरा भी रोस्ट बन जाता, तो आज मुर्गा के साथ साथ मुझे भी ले लेते आप। याओ कह रहा होता है कि हाँ हाँ मुझे तो लगा कि तुम मर गए, तुमने तो मुझे डरा ही दिया था। अरे बॉस अब मैं अपनी तारीफ क्या ही करूँ। याओ कहता है कि ठीक है, अब तुमने ब्रेक थ्रू कर लिया है तो तुम यहाँ रह के अपने कल्टीवेशन को स्टेबलाइज करो, मैं यहाँ से अकेला जाऊंगा। लेकिन बंदर कह रहा होता है नहीं नहीं मैं भी आपके साथ चलूंगा, हम दोनों हमेशा से साथ में रहे हैं तो मैं यहाँ भी आपके साथ ही चलूंगा। लेकिन याओ उसे समझा रहा होता है कि देखो कुछ कुछ रास्ते ऐसे होते हैं जहाँ पर पार्टनर्स को बिछड़ना पड़ता है, लेकिन तुम चिंता मत करो, अभी तुम नया नया तुम्हारा ब्रेक थ्रू हुआ है तो तुम अपनी पावर पर कंट्रोल नहीं कर पाओगे। वो बंदर को पूरा अच्छे तरीके से समझाता है कि एम्पेरर ने पहले ही कहा है कि कोई अगर उस लेवल का नहीं है तो वो उस जगह पर बिल्कुल भी नहीं जा सकता है। अगर तुम उस जगह पर जाओगे तो तुम पक्का मारे जाओगे और मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम्हारे जैसा प्यारा सा पार्टनर मैं खो दूँ। तुम यहीं पे रहो, सबसे पहले अपने आप को इम्प्रूव करो और अपनी पावर को स्टेबलाइज करो, तब तब देखा जाएगा कि आगे क्या होता है। मैं आगे जाकर चेक करता हूँ। बंदर कहता है कि ठीक है बॉस, आप चिंता मत करिए, आप वहाँ आगे जाइए और आगे जाकर चेक करिए कि क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होता है, और मैं यहीं रहकर आपका इंतजार करूंगा एकदम प्यारे बंदर की तरह। और इसी के साथ साथ दोस्तों हमारा ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दे, चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब कर दे। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।